नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम लोग पढ़ेंगे हिंदी की उपभाषाएं, उनकी बोलियां और वर्गीकरण तथा क्षेत्र। हिंदी भाषा की कितनी उपभाषाएं हैं और उन उपभाषाओं में से किन बोलियों ने जन्म लिया है। सबसे पहले मैं इन तीनों का अंतर बता देना चाहूँगा। भाषा से तात्पर्य होता है, भाषा मतलब जिस बोली को शासन के द्वारा भाषा का दर्जा दिया जाता है उसे भाषा कहा जाता है। भाषा का एक साहित्य होता है, उसकी लिपि होती है, उसका व्याकरण होता है और भाषा एक विस्तृत भूभाग में बोली जाती है। भाषा का जो क्षेत्र होता है बहुत ज़्यादा व्यापक होता है। एक ही भाषा विभिन्न प्रांत प्रांतों में भी बोली जा सकती है। इसका व्याकरण होता है, इसकी लिपि होती है और इसको शासन के द्वारा मान्यता प्राप्त होता है। इसका लिखित साहित्य होता है, लिखित रूप होता है। ये हो गया भाषा। भाषा के बाद होता है एक बोली। बोली से तात्पर्य है सीमित क्षेत्रों में जो प्रयोग में लाई जाने वाली भाषा को हम बोली कहते हैं प्रायः। और बोली में प्रायः मौखिक रूप से बोली को हम प्रयोग में लाते हैं, कभी कभी लिखित साहित्य भी मिलता है। शासन के द्वारा इसको मान्यता प्राप्त नहीं होता और इसका क्षेत्र सीमित होता है, एक सीमित क्षेत्र में बोली जाती है इसको। और इसका कभी कभी हमको लिखित साहित्य भी प्राप्त होता है, लेकिन प्रायः मौखिक रूप से बोली को प्रयोग में लाया जाता है। जैसे मध्यकाल में ब्रज भाषा और अवधी को भाषा का दर्जा प्राप्त था, लेकिन समय के साथ आज हम ब्रज और अवधी को बोली के रूप में मानते हैं। तो इस तरह उनका दर्जा आज बोली का हो गया है। और देखिए, भाषा और बोली के बीच की एक अवस्था और होती है जिसे हम कहते हैं उपभाषा। उपभाषा का अर्थ यदि डिक्शनरी में आप देखेंगे तो उपभाषा का अर्थ भी होता है बोली, लेकिन वास्तव में उपभाषा क्या है? बोलियों का समुच्चय है। एक जैसी मिलती जुलती जो बोलियां होती हैं उनको जब हम कलेक्ट कर देते हैं, संग्रहित कर लेते हैं, तब वह उपभाषा बन जाती है। मतलब एक उपभाषा के अंतर्गत कई बोलियां आती हैं। और ये किस प्रकार की बोलियां उपभाषा के अंतर्गत आती हैं? वे सभी बोलियां जिनकी प्रकृति, जिनको बोलने का तरीका लगभग समान होता है। मतलब एक उपभाषाओं के अंतर्गत आने वाली जो बोलियां हैं उन बोलियों को बोलने वाले लोग एक दूसरे की बोली को प्रायः समझ पाते हैं। तो भाषा और बोली और उपभाषा आप समझ गए होंगे। उपभाषा मतलब एक उपभाषा के अंतर्गत कई बोलियां सम्मिलित होती हैं। और कैसी बोलियां सम्मिलित होती हैं? जो प्रायः मिलती जुलती होती हैं, जिनकी उत्पत्ति लगभग एक ही मूल किसी भाषा या बोली से होती है। तो उपभाषा यह हो गई। उपभाषा उन बोलियों का समुच्चय है जिसमें मिलती जुलती बोलियों को सम्मिलित किया जाता है। अब हम देखते हैं हिंदी की उपभाषाएं कौन सी है और बोलियां कौन सी है। हिंदी की उपभाषाएं हैं और उपभाषाओं के अंतर्गत बहुत सारी बोलियां आएंगी। तो हिंदी हो गई हमारी भाषा, हिंदी क्या हो गई हमारी भाषा हो गई, और ये हिंदी की ये उपभाषा हो गई, और उपभाषा के अंतर्गत हमारी कई बोलियां आएंगी। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
अब आइए शुरू करते हैं आज के लेक्चर। इसमें से एक दो प्रश्न जरूर परीक्षा में आपके आएंगे, चाहे आप असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप net jrf ugc की तैयारी कर रहे हो, या किसी भी प्रकार की परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो। हिंदी भारत के बहुसंख्य लोगों की भाषा है और उत्तर भारत के दस राज्यों में यह बोली समझी जाती है। तो हिंदी जो भाषा है यह उत्तर भारत के दस राज्यों में बोली और समझी जाती है। कौन कौन से राज्य हैं देखते हैं, तो आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इन राज्यों के नाम। हाँ, इन राज्यों के नाम कौन कौन से हैं आइए देखते हैं। इन राज्यों के नाम हैं हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड, है ना। तो ये जो दस राज्य हैं, इन राज्यों को मिलाकर हम कहते हैं कि ये हिंदी क्षेत्र हैं। इन दस राज्यों को हम क्या बोलते हैं? हिंदी क्षेत्र बोलते हैं। अब देखिए, इस विस्तृत भूभाग में हिंदी के अनेक क्षेत्रीय रूपांतरण प्रचलित हैं, जिन्हें हम उपभाषाएं कहते हैं। तो ये जो दस राज्यों का जो विस्तृत भूभाग है, इसमें हिंदी के बहुत सारे क्षेत्रीय रूप प्रचलित हैं, इन्हें हम कहते हैं उपभाषाएं। हिंदी के अंतर्गत आने वाली उपभाषाएं बोलियों का विवरण इस प्रकार है, और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। हर परीक्षा में इसमें से एक दो प्रश्न जरूर आते हैं। ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण हिस्सा है मेरे आज के लेक्चर का, इसको पूरी तरह से याद कर लेना है आपको। और आजकल तो यह भी पूछा जाने लगा है कि यह बोली है, यह भाषा किस क्षेत्र में बोली जाती है। तो यह सारी बातें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम देखते हैं सीरियल नंबर वन, pashchimi hindi. हिंदी की जो एक उपभाषा है वह है pashchimi hindi. और pashchimi hindi से उत्पन्न होने वाली या pashchimi hindi उपभाषा के अंतर्गत आने वाली कौन-कौन सी बोलियां हैं? इसके अंतर्गत खड़ी बोली, खड़ी बोली को हम कौरवी भी कहते हैं। तो खड़ी बोली हिंदी का जन्म किससे हुआ था? pashchimi hindi से हुआ था। pashchimi hindi के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती हैं? खड़ी बोली। खड़ी बोली का एक अन्य नाम कौरवी है, परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। दूसरी ये ब्रज भाषा, तीसरी है, तीसरी बोली है बुंदेली। इसके बाद हरियाणवी, हरियाणवी को बांगरू भी बोला जाता है। ये दोनों नाम को आपको याद रखना है। और इसके बाद है कन्नौजी। purvi hindi, purvi hindi जो उपभाषा है इसके अंतर्गत तीन बोलियां सम्मिलित है, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। इसके बाद राजस्थानी है। राजस्थानी उपभाषा के अंतर्गत कौन-कौन सी बोलियां आती हैं? मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी। इसके बाद जो पहाड़ी उपभाषा है, पहाड़ी हिंदी, इसके अंतर्गत कौन-कौन सी बोलियां आती हैं? गढ़वाली, कुमायूनी और नेपाली। अभी हम नीचे विस्तार से अध्ययन करेंगे इनका। इसके बाद बिहारी, बिहारी के अंतर्गत कौन-कौन सी बोलियां आती हैं? मैथिली, मगही और भोजपुरी। तो इसको आपको याद करना है कौन सी उपभाषा के अंतर्गत कौन सी बोली आती है। तो इस प्रकार ये बात भी आपको याद रखना है जो यहाँ मेरा स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं। हिंदी क्षेत्र में कितनी उपभाषाएं हैं? पांच उपभाषाएं हैं।
जो हिंदी जो क्षेत्र है, हिंदी क्षेत्र में कितनी उपभाषाएं हैं? पांच उपभाषाएं हैं और आठ बोलियां सम्मिलित हैं। यह भी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। आज का पूरा लेक्चर ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। हिंदी के क्षेत्र में पांच उपभाषाएं हैं और इनसे संबंधित अठारह बोलियां हैं। और इन बोलियों का क्षेत्र, यह भी परीक्षा में आता है। इन बोलियों का क्षेत्र कौन से है, कौन से क्षेत्रों में इन बोलियों को बोला जाता है। खड़ी बोली, जिसे हम आज खड़ी बोली हिंदी कहते हैं, खड़ी बोली, खड़ी बोली का क्षेत्र देहरादून, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बिजनौर, रामपुर तथा मुरादाबाद है और इसका एक अन्य नाम कौरवी है। और भी किताबों में कई और क्षेत्र मिलेंगे, इसलिए आपको भयभीत होने की जरूरत नहीं, उनको भी आपको याद कर लेना है। सिर्फ मैं आप लोगों को पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ कि परीक्षा की तैयारी आपको कैसे करनी है, किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। मेरा मुख्य उद्देश्य आपकी परीक्षा की जो तैयारी है उसको दिशा देना होता है, क्योंकि पूरा कंटेंट यहाँ पर उपलब्ध करवा पाना बहुत ही मुश्किल होता है। आखिर मैं किताब को पढ़ दूंगा तो आपको कुछ फायदा होने वाला नहीं है। मेरा उद्देश्य आपको मार्गदर्शन देना होता है कि आप कैसे पढ़ें, कैसे नोट्स बनाएं। तो खड़ी बोली के अंतर्गत और जितने भी आपको क्षेत्र मिलते होंगे किताबों में, उसको भी यहाँ पर आप शामिल कर लीजिए। यह सिर्फ एक उदाहरण के लिए। इसके बाद जो ब्रज भाषा है, ब्रज भाषा के कहाँ कहाँ बोली जाती है? आगरा, मथुरा, अलीगढ़, मैनपुरी, एटा, हाथरस, बदायूं, बरेली, धौलपुर, ये सभी जिले ब्रज भाषा के क्षेत्र में आते हैं। हरियाणवी, हरियाणवी के एक अन्य नाम बांगरू बोली भी है। तो हरियाणवी कहाँ बोली जाती है? पूरे हरियाणा प्रदेश में बोली जाती है, दिल्ली के देहाती क्षेत्र में बोली जाती है, इस बोली का क्षेत्र है और इसे बांगरू बोली भी कहा जाता है। इन दोनों नामों को आपको याद रखना है। इसके बाद बुंदेली, यह बुंदेलखंड की बोली है। झांसी, जालौन, हमीरपुर, ओरछा, सागर, नृसिंहपुर, सिवनी, होशंगाबाद जिले इसके क्षेत्र में आते हैं। इन क्षेत्रों को आपको याद कर लेना है, दो चार बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। और कुछ क्षेत्रों में तो आप लोग ऑलरेडी रहते होंगे। कन्नौजी, कन्नौजी कहाँ की बोली है, कहाँ बोली जाती है? इटावा, फर्रुखाबाद, शाहजहांपुर, हरदोई, पीलीभीत जिले इसके अंतर्गत आते हैं। इसके बाद जो अवधि है जिसमें रामचरितमानस की रचना हुई है, कानपुर, लखनऊ, बाराबंकी, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, फतेहपुर, फैजाबाद, गोंडा, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर जिले इसके अंतर्गत आते हैं। अवधि यहाँ बोली जाती है। इसके बाद बघेली, इसका केंद्र रीवा है, रीवा में बघेली बोली जाती है। इसके अतिरिक्त शहडोल, सतना, मैहर, नागौर क्षेत्र में यह बोली बोली जाती है। इसके बाद छत्तीसगढ़ी तो लगभग छत्तीसगढ़ के सभी क्षेत्रों में बोली जाती है। कुछ जिलों को मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया है कि छत्तीसगढ़ी बोली है, पूरे छत्तीसगढ़ में यह बोली बोली जाती है। तो बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, रायगढ़, राजनांदगांव, कांकेर, सरगुजा, कोरबा तथा छत्तीसगढ़ के लगभग सभी जिलों में छत्तीसगढ़ी बोली जाती है। और इनमें से कुछ न कुछ क्षेत्र ऐसा होगा जिसको आप बिलोंग करते होंगे, जिसमें आप रहते होंगे।
ये मारवाड़ी, मारवाड़ी कहाँ बोली जाती है? जोधपुर, अजमेर, किशनगढ़, मेवाड़, जैसलमेर, बीकानेर और राजस्थान में रहने वाले और जानते होंगे कि किन क्षेत्रों में इसको बोला जाता है। इसके बाद मेवाती, इसे उत्तरी राजस्थानी भी कहा जाता है। मेवाती का एक अन्य नाम कौन सा है? उत्तरी राजस्थानी है। इसको भी आपको याद रखना है, सभी बातों को आपको याद करना है, दो चार बार पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। यह बोली राजस्थान के मेवात क्षेत्र में बोली जाती है। इसके बाद जयपुरी, जयपुरी कहाँ कहाँ बोली जाती है? यह बोली जयपुर अजमेर की बोली है। इस बोली का एक अन्य नाम ढूंढाड़ी भी है। ये दोनों नाम आपको याद रखना है। जयपुरी का एक अन्य नाम कौन सा है? ढूंढाड़ी भी है। इसके बाद मालवी, यह मालवा क्षेत्र की बोली है तथा इंदौर, उज्जैन, देवास, रतलाम और भोपाल क्षेत्रों में यह बोली जाती है। इसके बाद है पश्चिमी पहाड़ी। पश्चिमी पहाड़ी को हम नेपाली भी बोलते हैं। कहाँ कहाँ बोली जाती है? यह बोली हिमाचल प्रदेश के शिमला, मंडी, चंबा, जौनसार, सिरमौर इलाके में बोली जाती है। परीक्षा का पैटर्न आप देखेंगे तो पूछा जाता है कि यह, यह किस क्षेत्र में बोली जाती है, ठीक है ना, या किससे, किस उपभाषा से कौन सी बोली संबंधित है, ऐसे परीक्षा में आता है। इसके बाद गढ़वाली, यह गढ़वाल क्षेत्र की बोली है। उत्तरकाशी, बद्रीनाथ, श्रीनगर, गढ़वाल क्षेत्र में इसका बोलबाला है। तो ये जो मैं आपको हिंट्स देता हूँ, जो पढ़ाता हूँ, मैं वास्तव में परीक्षा के लिए आपको दिशा दे रहा हूँ कि किस तरह आपको तैयारी करनी है। तो आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, यदि कंटिन्यूसली यदि मेरा आप लेक्चर अटेंड कर रहे होंगे तो निश्चित रूप से आप ugc net jrf या जो भी कॉम्पिटिशन एग्जाम निकाल चुके होंगे। बहुत सारे छात्रों के मेरे पास संदेश भी आते रहते हैं कि सर हमने ये एग्जाम क्लियर कर लिया और हमारे यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स आए हैं। तो मैं पूरी गंभीरता से प्रयास करता हूँ कि बहुत अच्छा कंटेंट आप लोगों को उपलब्ध करवाऊँ। लेकिन मेरी शिकायत यह रहती है कि आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते। अभी तक सिर्फ बीस प्रतिशत लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, जबकि इतना बेहतरीन कंटेंट उपलब्ध कराने के बावजूद। तो जो अस्सी प्रतिशत जो मेरे दर्शक हैं उनसे भी अनुरोध है कि मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके बाद कुमायूनी है, और यहाँ तक देखते हुए आ चुके हैं तब तो आपका बनता ही है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। कुमायूनी कहाँ की बोली है? कुमायूनी उत्तराखंड का कुमायूं क्षेत्र, इस बोली का क्षेत्र है और इसे बोली जाती है नैनीताल, अल्मोड़ा, रानीखेत में यह बोली बोली जाती है। इसके बाद भोजपुरी, बहुत लंबे समय से भोजपुरी को भी भाषा का दर्जा दिए जाने का मांग उठ रहा है, जैसे छत्तीसगढ़ी को भी भाषा का दर्जा दिए जाने का मांग उठ रहा है, तो ये बहुत ही मतलब इन, इनका भी समृद्ध साहित्य है। भोजपुरी, यह बोली वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, आजमगढ़, बस्ती, शाहाबाद, चंपारण, सारण में बोली जाती है। विदेशों में भी भोजपुरी कम्युनिटी है, कुछ विदेशों में फिजी, त्रिना, त्रिनिदाद टोबैगो वगैरह जो बाहर, बाहर के जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी भोजपुरी समाज वहाँ पर अपना भोजपुरी का प्रयोग करते हैं। तो भोजपुरी भाषा भाषी लोग पूरे विश्व के सभी जगह पाए जाते हैं, है ना, और भारत में तो सब जगह पाए ही जाते हैं। तो ये बोली यहाँ बोली जाती है, लेकिन पर्टिकुलर जो इसका एरिया है कौन सा है? वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, बलिया, गोरखपुर, देवरिया, आजमगढ़, बस्ती, शाहाबाद, चंपारण, सारण में यह बोली जाती है। इसके बाद जो मगही है, यह बोली पटना, गया, पलामू, हजारीबाग, मुंगेर, भागलपुर, सारण में बोली जाती है। इसके बाद जो मैथिली है, मैथिली कहाँ बोली जाती है? बिहारी हिंदी के अंतर्गत आने वाली यह बोली, यह बोली किसके अंतर्गत आती है? बिहारी हिंदी के अंतर्गत। और यह बोली दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया और मुंगेर में बोली जाती है। अब यहाँ पर जो स्टेटमेंट है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आजकल परीक्षाओं में यह आता है कि जॉर्ज ग्रियर्सन के मतलब जॉर्ज ग्रियर्सन को ध्यान में रखकर यह कौन सा कथन उनके हिसाब से सही है, कौन सा कथन गलत है, इन सारी बातों को आपको, या फिर जॉर्ज ग्रियर्सन ने इनमें से क्या नहीं कहा है, क्या कहा है, तो यह सारी बातें आपके लिए महत्वपूर्ण है कथन के रूप में जो आता है। तो भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने केवल pashchimi hindi और purvi hindi को ही हिंदी के अंतर्गत माना है। इस दृष्टि से विचार करने पर हिंदी आठ बोलियों का समूह है। उनका कहना है कि हिंदी के अंतर्गत सिर्फ pashchimi hindi और purvi hindi हिंदी के अंतर्गत आएंगे और इन, इनके अंतर्गत आने वाली कुल बोलियां कितना है? आठ है। तब हिंदी के अंतर्गत ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली, हरियाणवी, खड़ी बोली, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, केवल इन आठ बोलियों को ही हिंदी के अंतर्गत शामिल किया जा सकता है जॉर्ज ग्रियर्सन के अनुसार। और आज जब हमारी खड़ी बोली हिंदी ने बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान हासिल कर लिया है। pashchimi hindi के अंतर्गत आने वाली जो खड़ी बोली हिंदी है और जिसकी उत्पत्ति शौरसैनी अपभ्रंश से हुई है, उसने आज बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान हासिल कर लिया है। तो जब हम हिंदी कहते हैं तो हिंदी का संकुचित मानक या परिनिष्ठित अर्थ ग्रहण करने पर हिंदी का मूल आधार खड़ी बोली है और खड़ी बोली पर ही आधारित हिंदी हमारी राजभाषा है। केंद्र सरकार के द्वारा अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया है और यही हिंदी वास्तव में जो खड़ी बोली हिंदी से उत्पन्न हुई है या खड़ी बोली पर आधारित है हमारी हिंदी। यही हमारी शिक्षा का माध्यम है और यही हिंदी की पत्र पत्रिकाओं की भाषा है जिसे हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं। वस्तुतः मानक हिंदी का अभिप्राय इसी खड़ी बोली से हिंदी हिंदी से लिया जाता है। तो जब हम कहते हैं कि मानक हिंदी क्या है, तो मानक हिंदी वास्तव में क्या है? खड़ी बोली हिंदी है। तो इस तरह आपने समझ लिया कि वास्तव में हिंदी भाषा क्या है, हिंदी भाषा की उपभाषाएं कौन-कौन सी है और उसकी बोलियां कौन-कौन सी है। तो यदि आज का मेरा यह लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं, अपने मित्रों के साथ भी साझा करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।